करेंगे संत आसाराम जी बापू आश्रम होम्योपैथिक के सीनियर डॉक्टर अतुल भाई। अतुल भाई देख रहे हैं अभी गौ माता पे मतलब आफत आई हुई है, एक रोग निकला हुआ है लंपी नाम का, तो उसके लिए कुछ इलाज है कि नहीं होम्योपैथिक में?
जी बिल्कुल, अभी कुछ दिनों पहले हमने प्रैक्टिकल किया, बाद में हमने कई लोगों को वो आ, कई अलग अलग गौशाला में हमने दिया तो उसमें काफ़ी हमको रिज़ल्ट मिला। उसके बावजूद हमने कई गायों में ये भी देखा कि जिनको अभी हुआ है और जिनको ना हो तो ना ना हो इसके लिए भी कुछ हम उसको प्रोफिलैक्सिस बोलते हैं, प्रोफिलैक्टिक मेडिसिन हमने मेरे कई गायों को आ, कर रहे हैं और गायों का बचाव भी हो रहा है।
अच्छा, न हो तो भी
पर भी कई जगह बहुत बहुत ज़्यादा ख़राब कंडीशन है ऐसा हमने सुना। हर जगह तो हम पहुंच नहीं पाए, पर जितना जितना कर पाए हम अपने हमारे जो डॉक्टर दोस्त हैं, दोस्त हमारे जो करते हैं जिनका फार्मेसी है, तो वो लोगों ने काफ़ी अच्छी सेवा की है। तो उसी मुताबिक अभी मैं कुछ बताता हूँ। पहले हम जानते हैं कि लंपी रोग होता क्या है। लंपी एक वायरस है। अभी लंपी मतलब L U M P Y, ये जो है ये उसके नाम में ही कुछ छुपा है कि लंप मतलब वो वायरस लगने से लंप्स होते हैं, अंदर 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 गांठें बनती हैं। हाँ, वो लंपी वायरस होता है। वो वायरस एक्चुअली हमने देखा तो ऐसा पता चला है कि इथोपिया मतलब अफ्रीकन देशों में से आया हुआ है वायरस और सभी जगह फ्रेड स्प्रेड हुआ है। और देखा जाए तो ये कोई भी वायरस होता है हमारे देसी गायों में आज तक का इतिहास है कि देसी गायें जो होती हैं भारत की, सहवाल है, गिर गायें हैं, अलग-अलग जो होती हैं, उनमें ज़्यादातर कोई भी वायरस टिक नहीं पाता क्योंकि इन, इनकी इम्यूनिटी बहुत अच्छी होती है जो कि इस जर्सी गाय और भैंसों से। तो फिर भी आजकल हमने देख रहे हैं कि हमारा जो गोधन है, हमारा भारत का देसी गायें, उनमें भी हमने काफ़ी देखा है इस वायरस का। तो ये वायरस काफ़ी ज़्यादा प्रभावशाली देखा गया। तो इसमें होता क्या है कि जब किसी गाय को इसका प्रादुर्भाव होता है वायरस का, तो उनमें थोड़े पैरों में सूजन दिखी गई है, पैरों में सूजन होती है। बच्चों बछड़ों में भी, बछड़ियों में ज़्यादातर, बछड़ों से ज़्यादा बछड़ियों में देखा गया है और मतलब बैल से ज़्यादा गायों में देखा गया है। तो ये शुरुआत में उनमें पैरों में सूजन होती है, सूजन के बाद उनको बुखार होता है और गाय खाना खाना छोड़ देती है, बैठे रहती है और उसमें फिर शरीर में गांठें गांठें आना शुरू हो जाती है, लम्प्स आना शुरू हो जाते हैं, इसीलिए लम्पी वायरस। वो जो लम्प्स आने शुरू हो जाते हैं वो कोई कोई गायों में अगर वो ठीक हो गई, इम्यूनिटी अगर उनकी अच्छी है तो वो ठीक भी हो जाते हैं, पर कोई कोई गायों में वो लम्प्स फिर ब्रेक हो जाए, जैसे फोड़े बन के जैसे वो ब्रेक हो जाते हैं और वो काफ़ी उनमें जख्में हो जाती है और उसमें कई गायों का मृत्यु हो जाता है। तो इस तरह से लंपी वायरस होता है। इसका शुरुआत लगभग अफ्रीका से वैसे माना जा रहा है। तो अभी इसको हमें सॉल्यूशन क्या है? देखो, एलोपैथी में एंटीवायरल मेडिसिन होती ही नहीं है, इसलिए स्वाभाविक है कि वेटरनरी में भी कि इस वायरस का मेडिसिन है ही नहीं, वेटरनरी में भी इसका नहीं है। पर कुछ मेडिसिन ऐसे होती है, कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन है कि जो एंटीवायरल जैसे पुरुषों में और मनुष्य में काम करती है, उसी तरह से जानवरों में भी काम करती है। वो है, मैं अभी कुछ जो डिस्कस करूंगा वो आप ज़रूर जो जिन्होंने गौशालाएँ रखी है, जिन्होंने अपनी गाय पालन करते हैं, उनके लिए बहुत ज़रूरी है जानना। और मैं तो आपको ये मेडिसिन के नाम भी बताऊंगा और किस तरह से आप गायों में देना है उस तरह से बताऊंगा, और जिन गायों को ना हो उसके लिए भी हम कुछ बताते हैं। जैसे अभी मानो किसी को, किसी गायों को बुखार आना लग गया है, पैर सूजन हो गई है, और हो सकता है उनके शरीर में लम्स भी आना शुरू हो गए, तो उनमें इनमें क्या करना है कि कुछ देखो, जैसे हमने कोविड में देखा आर्सेनिक एल्बम, ये मेडिसिन तो इसमें भी काम करती है, एंटीवायरल है। तो आर्सेनिक एल्बम अगर 30 पावर में रस्टॉक्स दवा है, दवा का नाम Rhus tox, R H U S T O X, thirty power में, अगर वो अगर आप गायों को देते हैं तीन चार, तीन बार या चार बार दिन में। अभी देखो मनुष्य तो गोली में डाल के गोली चूस सकता है, गायों में क्या करे? देखो वो उसी जो लिक्विड फॉर्म में आता है, होम्योपैथिक मेडिसिन लिक्विड फॉर्म में भी आती है, गोली फॉर्म में भी आती है। अब लिक्विड फॉर्म में ले आना है, उसका अगर आप स्प्रे में डाल देते हो, अगर उसमें स्प्रे बोतल, और गायों को केवल मुंह में स्प्रे कर देते हो आप, स्प्रे करके उसमें स्वाभाविक एक स्प्रे में आठ दस बूंदों का एक डोज जाएगा तो बहुत है। आ, उसका गर्दन उठा के थोड़ी जबान खोल के उसके अंदर केवल स्प्रे कर दो आप। ऐसे दिन में तीन बार या चार बार भी कर सकते हो। अगर ज़्यादा तकलीफ है तो चार बार कर लेना दोनों दवा, आर्सेनिक एल्बम थर्टी, रस्टॉक्स थर्टी, उसके साथ साथ जेल्सिमियम थर्टी ये भी है। और जिस जिन गायों में लम्स आना शुरू हो जाते हैं तो उनमें सिलिशिया भी पावर एक तीस पावर में है, तो वो दे सकते हो। देखना, मैं ये नहीं कहता हूँ कि चारों के चारों मेडिसिन शुरू कर देना। आप जिस स्टेज में गाय हैं, अगर गाय इस स्टेज में है कि अभी उनको लम्स भी है और बुखार भी है, तो उस गाय उन गाँव में जेल्सिमियम, सिलिशिया इस, इस इन दवाओं का शुरुआत करें। जिन गायों में शुरुआत है उनमें आर्सेनिक एल्बम, जेल्सिमियम, रस्टॉक्स इनका शुरुआत करें, ये इन चीज़ों का। और जिनमें ज़्यादा ज़्यादा फिर फोड़े बन रहे हैं और ज़्यादा तकलीफ है, और तो एक बेलाडोना नाम की भी दवा है होम्योपैथिक में, बेलाडोना दो सौ पावर, बेलाडोना दो सौ पावर। मैं फिर से बताता हूँ दवाओं का नाम, देखना कन्फ्यूज़न ना करना। एक दवा है आर्सेनिक एल्बम तीस पावर, दूसरी दवा है रस्टॉक्स तीस पावर, ये इनिशियल स्टेज में देना है, और जेल्सिमियम तीस पावर, ये तीन दवा आप इनिशियल स्टेज में देना है जब शुरुआत में गाय को अगर बुखार और सूजन हो रही है। फिर जब फोड़े फुंसे होने लगते हैं शरीर में, तब सिलिशिया तीस पावर और बेलाडोना दो सौ पावर, ये आप ये आप मेडिसिन एडिशन कर देना, ऐड करना है।
मतलब ये बढ़ा देनी है फिर।
इसके साथ साथ अगर किसी किसी का हमने देखा है कि फोड़े अगर फूट जाते हैं, उसमें से कुछ गंदगी निकलना शुरू हो जाती है, तो कुछ ऐसे आ, मूल अर्क होम्योपैथिक में होती है जिसको मदर टिंचर बोलते हैं हम, जो मूल अर्क के फॉर्म में मिलता है, उसकी पावर नहीं होती पर लिक्विड फॉर्म में मिलता है वो वो है कैलेंडुला, एक है आपको अगर चाहिए तो लेडमपाल, और तीसरा है इचिनिशिया। कैलेंडुला, लेडमपाल, इचिनिशिया, ये मदर टिंचर के फॉर्म में ले आना और उससे आप घाव साफ करके उसी का आप स्प्रे फिर मुंह में कर सकते हो। थोड़ा ज़्यादा दो तीन स्प्रे करना दिन में तीन बार, ताकि उनके घाव जल्दी भर जाए। तो ये घाव भरने के लिए अलग समझना, फिर से कहता हूँ, घाव अगर हो, फोड़े फुंसी ब्रेक होने हो, अंदर से कुछ मवाद ऐसा कुछ निकल रहा हो, तो उसके लिए आप उसी लिक्विड से घाव में लगाना है। उसमें calendula mother tincture, ledum pal mother tincture, echinacea mother tincture, ये तीनों भी आप अगर मिक्स करके भी लगाते हो, मिला के भी लगाते हो तो ही चलेगा। और इन्हीं टिंचरों का स्प्रे के बोतल में रख के उनके मुंह में स्प्रे स्प्रे कर सकते हो।
हाँ, भी कर सकते।
तो ये है उपचार। अगर ये करेंगे तो मैंने कहीं देखा है, हमने बहुत अच्छा सच में रिजल्ट मिला है, मुझे फीडबैक भी मिले। अभी कल एक व्यक्ति भी मुझे मिलने आई थी जो मुझे ऑनलाइन मेरे से संपर्क में थी गायों का, आ, वो उन्होंने बत, कल ही मुझे बताया कि मुझे काफ़ी अच्छी बछड़ी थी, बछड़ी बच गई बोले, अभी जो पैर में सूजन और उसके लम्स आने शुरू हो गए, पर उसका वो हमने करके। और ऐसे गायों में जब अब इसे तकलीफ होती है तो उनको शरीर में नहलाना है दिन में दो बार, गर्म पानी में फिटकरी, फिटकरी का पानी बना दो, फिटकरी की पाउडर करके पानी में घोल दो, पूरे फिटकरी पानी बन जाएगा। फिटकरी के पानी से गाय को धो लेना या बछड़ी को धो लेना जिनको तकलीफ़ है, तो ये ऊपर से भी आप उनका बचाव कर सकते हो। और जिनको ना हो, अभी जो गायें हेल्दी है, जो स्वस्थ है या बछड़ियाँ स्वस्थ है, बछड़े स्वस्थ हैं, उनको ना हो, उनके लिए क्या कर रहे हैं कि आर्सेनिक अल्बम तीस पावर और रस्टॉक्स तीस पावर, ये जो दवा का स्प्रे आप सप्ताह में दो बार, मतलब कभी सोमवार किया फिर गुरुवार को किया, फिर ऐसा फिर सोमवार को किया फिर गुरुवार को किया, ऐसे तीन हफ्ते अगर आप करते हैं, मुंह में केवल तीन बार दो बार छाट देना है पंप करके उनके मुंह में, तो ये से दो बार आप कर सकते हो, सुबह शाम, ऐसे सप्ताह में दो बार, ऐसे तीन सप्ताह, तो उनका बचाव होगा। और कभी फिर ऐसा इच्छा हुई और कुछ फिर पंद्रह दिन या महीने में भी एक आध बार आप कर सकते हो, तो वो बचे रहेंगे। उनको इन्फेक्शन अगर हुआ भी तो एक्टिव इन्फेक्शन नहीं होगा उनके शरीर में, उनकी प्रतिकार शक्ति बरकरार रहेगी। और खान पान में ज़रा गायों को ध्यान देना है कि अच्छा चीज़ खिलाओ, अच्छा अभी इन दिनों में अगर हरा चारा है और ये है, जैसे आप लोग जानते हो जो गौशाला पालते हैं, तो उनको बोलना ज़रूर हम कहूँगा कि ऐसा हेल्दी खाना खिलाए ताकि गायों की प्रतिकार शक्ति जल्द से जल्द बढ़े। मैं बताऊंगा ज़रूर दर्शकों को जो गाय पालन करते हैं, एलोपैथी में इसका उपचार नहीं है। आप अगर ज़बरदस्ती कोई दवा देते हो तो इससे फ़ायदे से ज़्यादा हानि हो जाएगी। तो ये नेचुरल चीज़ करना और ये जो हमने जो होम्योपैथिक मेडिसिन बताई है इसका ज़रूर आप उपयोग करना, इससे हमने गायों को काफ़ी रिजल्ट देखा है।
ये होम्योपैथी की दुकानों पे मिल जाएगी दवाएं।
बिल्कुल, ये कोई भी होम्योपैथिक एक कॉमन, इतनी कॉमन दवा है कि हम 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 खुद भी पेशेंट्स को देते हैं और बहुत कॉमन दवाइयाँ हैं, तो हम ये गायों के ऊपर आप इसका उपयोग ज़रूर कर सकते हैं, होम्योपैथिक के शॉप में मिल जाएगी।
अगर डॉक्टर अतुल भाई का आप संपर्क करना चाहते हो तो डिस्प्ले के ऊपर जो ईमेल आईडी दी जा रही है उस पर आप डॉक्टर अतुल भाई का संपर्क कर सकते हो।